25 जून 1975 राद के अंधिरे में स्रीमती इंद्रा गांधी जी के नित्रुत्व में कॉंग्रीस की सरकार ने कैसे भारत के लोकतंत्र को नश्ट करने का प्रियास किया था उस समय के सभी विपक्सी दलों की नेताओं को उसमें से टल ब्याहरी बाचपेई जी से मौरार जी देसाई जी से जैप्रकास नाराण जी से लाल किष्णा डवानी जी और विपक्स के सभी नेताओं को बंद करके लोकतंत्र के गले को पूरी तरह घोटने का प्रियास किया था आज जब पचास वर्स के उपरांद हम इमर्जंसी की उन यादों को स्मन करते हैं तो स्वाभाई कुरूप से कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे लेकिन उसका चरित्र उसके हाव वहाव आज भी वही हैं जो 1975 में एक बरबर चेहरा उस समय में कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिला था कैसे उन्होंने समिधान की मूल आत्मा कही जाने वाली प्रियम्बल में संसोधन करके उसकी आत्मा को नश्ट करने का प्रियास किया था कैसे कॉंग्रेस ने उस समय देश के नागरिकों के मौलिक अधिकारों को पूरी तरह प्रतिवंदित कर दिया था कैसे न्यायले के अधिकारों को कॉंग्रेस पार्टी ने उस समय में बंधग बना के रख दिया था और आज भी कॉंग्रेस पार्टी में बले ही नेत्र तो बदला हो लेकिन उसका चेहरा बदला हो लेकिन चरित्र तो उसका आज भी वही है यह लोकतंत्र की दुहाई देते हैं लेकिन भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंत्र को कड़गरे में खड़ा करते हैं भारत की चुनाओ प्रणाली पर प्रस्ण चिन्द खड़ा करते हैं भारत के बाहर जाकर के भारत को और इसके लोकतंत्र को कोशते हैं भारत के अंदर हर चुनाओ की प्रक्रिया में बाधा पैदा करके इबियम पर अपने अकर्मनेता का दोस्त थोपने का प्रियास करते हैं एक तरह कॉंग्रेस का यत्ताना साही पूर्ण रवया जिसने आज से नहीं या 1975 में ही नहीं आजादी के ततकाल बाद समिधान अंगिकार करने के मातर दो वर्स के अंदर ही देश के समिधान में संसोदन करके धरा 370 को उसमें जवरन डाल करके देश के अंदर देश की ए खंडता को चुनाओती देने वाली धरा 370 को डालने का प्रियास किया था कॉंग्रेस को और कॉंग्रेस के इन सभी सहयोग्यों को जिनोंने लोकतंद्र को कमजोर किया है समिधान के प्राबधानों को समय समय पर मानने से इनकार किया है इसके लिए आज इमर्जंसी की पचास वर्स पूरे होने पर इन्हें देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए अपने स्कृति के लिए और अपने न केवल चेहरे को बलकि चरित्र को देश के लोकतंद्र के अनुरूप ले जाने के लिए